Hello friends, आज हम इस वीडियो में सिखने वाले कि माइक्रो निश ब्लोगिंग क्या होता है दोस्तों, माइक्रो निश ब्लोगिंग जो है ये बहुत ही specific topic के उपर होता है हम कुछ example लेती जिसे के आपको इतना पूरा clear हो जाएगा कि माइक्रो निश ब्लोगिंग क्या होता है अब मान लिजिए कि हम एक topic सिलेक करते है, digital marketing अब digital marketing के अंदर भी sub topics आते हैं जैसे blogging है, affiliate marketing है, social media marketing है अब blogging की बात कर लेते हैं, तो blogging के अंदर भी micro topics आते हैं जैसे कि मान लिजिए wordpress है, plugins के बारे में अगर हम wordpress के बारे में बात करते हैं, तो wordpress जो है एक micro topic हो गया है, यानि कि blogging के अंदर ही wordpress है ब्लोगिंग के अंदर जो माइक्रो टॉपिक है WordPress उसको लेके अगर हम ब्लोगिंग शुरू करते तो इसको अपन बोल सकते के माइक्रो निश ब्लोगिंग है ठीक है अब आपको बैतर तरीके समझने के लिए दुसरा एक्जामपल ले लेते ठीक है मान देट ये एक टॉपिक मेकेनिकल इंजिनेरिंग अब मेकेनिकल इंजिनेरिंग के अंदर भी बहुत सारे अलग अलग टॉपिक्स आते जैसे फ्लूइड मेकेनिक्स हो गया ठीक है उसी प्रकर से थर्मो डानिमिक्स हो गया अब फ्लूइड मेकेनिक्स के अंदर भी बहुत सारे जो है माइक्रो को लेकर के अगर आप जो है आप ब्लोगिंग करते हैं यानि Is को weather करके आप जो है उस topics के उपर लिखनाज भी शूरू करते तो इस माइक्रो टोपिक्स को अपन बोलेंगे कि ये माइक्रो नीश ब्लोगिंग है ठीक है अब आपको समझ में आ गया होगा कि माइक्रो नीश ब्लोगिंग क्या होता है ठीक है यानि कि एक जो माइक्रो टोपिक्स से उसको लेकर के ठीक है और दूसरा advantage जिसका यही कि आपको जो है targeted audience मिलती है ठीक है और अगर हम limitations की बात करें तो दूस्तों कुछ समय बात जो है आपको ऐसे लगेगा कि क्या लिखे और कैसे लिखे ठीक है क्योंकि यह बहुत specific topic होता है ठीक है अगर आप micro niche blogging select करते हैं तो ठीक है तो दूस् को subscribe कर देजिए और bell icon जरूर दबा देजिए ताकि इस तरीक के videos जो है हम आप तक लगादार पहुंचे तरह है so thank you friends